Hisar के Agroha Dham में अग्रोहा विकास ट्रस्ट के प्रतिनिधियों का राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ। ट्रस्ट के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष बजरंग दास गर्ग ने इस सम्मेलन की अध्यक्षता की। सम्मेलन में अगले एक महीने में राष्ट्रीय और प्रदेश स्तरीय इकाइयों का विस्तार करने का निर्णय लिया गया। अग्रोहा विकास ट्रस्ट के राष्ट्रीय कार्यकारी सदस्य लक्ष्मी नारायण गोयल सहित इक्यावन सदस्यों की कमेटी का गठन किया गया। सम्मेलन में अग्रोहा धाम के विकास और अन्य राज्यों में अग्रवाल भवन निर्माण के लिए 125 करोड़ रुपए खर्च करने का भी फैसला किया गया। अग्रोहा धाम की तरफ से Ayodhya में भी अग्रवाल भवन बनाया जाएगा। अग्रोहा विकास ट्रस्ट के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष बजरंग दास गर्ग ने कहा कि पूरे देश के वैश्य समाज को अग्रोहा धाम के नेतृत्व में एक सूत्र में पिरोया जाएगा। उन्होंने बताया कि अग्रोहा धाम के विकास कार्यों में राज्यसभा सांसद अग्रोहा धाम के राष्ट्रीय संरक्षक सुभाष चंद्रा की तरफ से अहम योगदान दिया जा रहा है। अग्रोहा धाम में अग्रमाधवी भवन का निर्माण करोड़ों रुपए की लागत से किया जा रहा है और अग्रोहा धाम में अप्पू घर का विस्तार भी किया जाएगा। भवन निर्माण में सहयोग देने के लिए पांच सौ रुपए प्रति ईंट दानदाताओं के लिए रखी गई है ताकि धर्म समाज कल्याण के काम में वे सहयोग दे सकें।
अग्रवाल धाम के नेतृत्व के अंदर भव्य देश के कोने कोने में भवन बनाए जाएंगे, जिसके लिए दिल्ली में हमने जमीन मोल ले ली और कब्जा ले लिया है। वहां पर भी करोड़ों रुपए की लागत से दिल्ली में भवन बनेगा। इसी प्रकार यूपी Ayodhya के अंदर भी जमीन लेकर वहां पर अग्रवाल धाम का भव्य करोड़ों रुपए की लागत से भवन बनाया जाएगा। राष्ट्रीय और प्रदेश कार्यकारिणी का विस्तार करना है। पूरे देश के वैश्य समाज को अग्रवाल धाम के नेतृत्व में एक सूत्र में पिरोना का काम किया जाएगा और अग्रवाल धाम के हमारे मुख्य संरक्षक और राज्यसभा सांसद डॉक्टर सुभाष चंद्रा जी का हमेशा हर काम में विशेष योगदान रहा है।